देश की फ़िल्म the kashmir files ने बॉलीवुड में हाहाकार मचा दिया है। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड में इस फ़िल्म की सफलता से हर कोई डरा हुआ है। जहाँ एक तरफ़ कुछ लोग इस फ़िल्म का विरोध कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ़ बहुत सारे लोग इस फ़िल्म का समर्थन कर रहे हैं। The kashmir files वो फ़िल्म है जिसमें कश्मीरी हिंदू पंडितों का दर्द छुपा हुआ है। तीस साल से इस दर्द को पर्दे पर लाने की किसी भी डायरेक्टर की हिम्मत नहीं पड़ी, लेकिन तीस साल बाद ये काम डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने कर दिखाया है। जैसे ही the kashmir files film बनकर रेडी हुई तो बॉलीवुड से विवेक अग्निहोत्री को ज़्यादा कोई सपोर्ट नहीं मिला, लेकिन सोशल मीडिया पर इस फ़िल्म का इतना प्रचार हुआ कि ये फ़िल्म रातों रात सुपरहिट हो गई। मैं इसे एक फ़िल्म नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा उन लोगों का ये इमोशन है जिन्होंने इस दर्द को सहा है। उनके दर्द को विवेक अग्निहोत्री ने फ़िल्म के ज़रिए पर्दे पर दिखाया है। आपको जान के हैरानी होगी कि बिना किसी बड़े सुपरस्टार के, बिना किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस के इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर जमकर कमाई के रिकॉर्ड तोड़े हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने पहले ही हफ़्ते में फ़िल्म ने लगभग अपने बजट से नौ गुना ज़्यादा कमाई कर ली है। Film and movie critics Taran Adarsh की एक रिपोर्ट के अनुसार फ़िल्म की लागत लगभग पंद्रह करोड़ रुपए है। वहीं फ़िल्म ने अपने पहले ही हफ़्ते में लगभग 97 करोड़ का बिज़नेस किया है, यानी कि संतानवे करोड़, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और उसके ऊपर तरन आदर्श ने कहा है कि फ़िल्म ने सारी कमाई जो है वीक डेज़ के दौरान की है। अभी वीकेंड आना बाकी है। वीकेंड के दौरान इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन में और बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, the kashmir files film के कलेक्शन को देखकर ये बात तो समझ में आ गई कि लोग अब बेवकूफ़ नहीं है कि बिना सर पैर वाली फ़िल्मों को करोड़ों में हिट करवा दे। ऐसी बहुत सारी फ़िल्में जो इन दिनों आई, बहुत बड़े स्टार कास्ट के साथ, बहुत बड़े प्रोडक्शन हाउस के साथ, वो बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही। अब लोगों को ये समझ में आ गया कि कंटेंट बेस्ड फ़िल्में देखना या फिर कंटेंट बेस्ड फ़िल्मों को सपोर्ट करना ही सही है। और जहाँ बात करें the kashmir files की, तो ये लोगों की भावना के साथ जुड़ी थी, तो इस फ़िल्म का हिट होना तो बनता था। आपका इस बात पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।